नोएडा में सेक्टर 76 की एक सोसाइटी से नेवी के रिटायर्ड कमांडर राहुल बोस को पुलिस ने गिरफ्तार किया है। रात के 12:30 बजे पुलिस उन्हें थाने लेकर गई और 11 घंटे तक लॉकअप में रखा गया। राहुल बोस की ओर से कहा जा रहा है कि उनको गलत तरीके से गिरफ्तार किया गया है। थाने में उनके साथ बदतमीजी की गई, थाने में उनकी पत्नी को भी बेइज्जत किया गया। बताया जा रहा है कि उनकी गिरफ्तारी 3 महीने पुराने मामले में हुई है। अब ऐसा क्या हो गया जो 3 महीने पुराने मामले में पुलिस अचानक उनको गिरफ्तार करने पहुंच जाती है, या फिर पुलिस के ऊपर कोई दबाव था। रिटायर्ड कमांडर सोसाइटी के जनरल सेक्रेटरी भी हैं। और जब गिरफ्तारी के लिए पुलिस पहुंची थी उस वक्त क्या बातचीत हुई वो आपको सुनवाते हैं।
अरेस्ट करने के लिए मुझे।
आओ मेरी बात कराओ, मैं बताऊँ।
ये ले ये ले, वही जो मैंने आपको भेजा सारा मैटर।
नहीं, हमारे लायक।
ये वकील हमारा इलाहाबाद हाई कोर्ट।
हेलो, हाँ वकील साहब, एक इनका मैटर चल रहा है अनूप महेश्वरी का, इनकी सोसाइटी में रहते हैं। उनके एविडेंस में प्लस जो अरेस्टिंग हुई है, 6-7 गार्ड हुए थे अभी, 5 गार्ड एक बार हुए थे, 3 एक
আমি বলিনি তোমাকে, কিন্তু গার্ডরা নাকি তোমার এগেনস্টে দিয়েছে।
नहीं। किस में, किस क्राइम नंबर, किस वाले में अरेस्टिंग स्टे इनका है, चाहे जो मेरे नॉलेज है राय सिंह ने जो इनके ऊपर केस करा है उसमें अनूप महेश्वरी वाले में, शायद अनूप महेश्वरी वाले में अगर है आप मुझे इन्हें व्हाट्सएप करिए, कोई दिक्कत नहीं मुझे। हुआ नहीं है तो इनसे बताइए, कोऑपरेट करें हमें, कोऑपरेट नहीं कर रहे हैं ना ये भाई।
करो आपके सामने
जो इनका पक्ष है अपना पक्ष रखिए भाई। मुझसे ऊपर भी सीनियर है, सीपी साहब है, डीसीपी है, एसीपी साहब, उनसे बताइए कोऑपरेट करिए, मेरे साथ चलिए, उनसे बात बताइए अपनी पूरी बात,
कोথায় রঞ্জন কোথায়?
कोई ऐसी बड़ी बात नहीं है।
বলছে তো আসছে।
হুম।
वरी हमसे ही करेंगे फिर एक मुकदमा।
चलिए पूरा मामला आपको दिखाते हैं जिसको लेकर राहुल बोस को गिरफ्तार किया गया। दरअसल सिक्योरिटी गार्ड्स का वीडियो वायरल हो रहा है। वीडियो में सिक्योरिटी गार्ड्स घर में घुसकर महिलाओं और परिवार पर लाठी डंडों से हमला करते दिखाई दे रहे हैं। गार्ड्स ने पूरे परिवार के साथ जमकर मारपीट की। वीडियो लगभग 3 महीने पुराना बताया जा रहा है। रिटायर्ड नेवी अफसर राहुल बोस के आदेश पर सिक्योरिटी गार्ड्स पर मारपीट कराने का आरोप लगाया गया है। ये पूरा मामला आदित्य सेलिब्रिटी होम्स का है।
और हमारे सहयोगी गिरीश इस वक्त हमारे साथ जुड़ चुके हैं, सीधा रुख करेंगे गिरीश का। गिरीश, ये जो मामला है कितना पुराना है, गार्ड्स को लेकर जो पहुंचे और ये मारपीट का जो वीडियो इस वक्त हमने दिखाया और उसके बाद जो पुलिस जब गिरफ्तार करने के लिए पहुंची थी वो वीडियो भी हमने दिखाया, जरा तफसील से बताइए हुआ क्या था, कौन कौन से मामले चल रहे हैं, क्योंकि दो मामलों की बात पुलिस कर रही थी और आखिरकार ऐसी नौबत क्या आन पड़ी कि गार्ड्स को लेकर ही एक घर में पहुंचते हैं, वहां उनके पति के साथ मारपीट होती है, महिला भी वहां पर मौजूद है, वजह क्या रही इन सब के पीछे?
जी, मैं आपको बता दूं कि ये अप्रैल महीने का मामला है। 11 अप्रैल को जो सोसाइटी के गार्ड्स हैं उनके एक परिवार के साथ कुछ झड़प हुई थी। दरअसल गैस सिलेंडर की सप्लाई को लेकर उन लोगों के बीच में वाद विवाद हुआ था, क्योंकि सोसाइटी की तरफ से कहा गया था कि कोरोना संक्रमण चल रहा है तो कोई भी बाहर का शख्स सोसाइटी में नहीं आएगा, जिसको लेकर परिवार वालों से बात की गई। जब मामला बढ़ता गया तो विवाद की स्थिति उत्पन्न हो गई और गार्डों और परिवार के बीच में मारपीट हो गई थी। लेकिन उसके बाद जब पुलिस में कंप्लेन की गई तो सारा मामला सॉर्ट आउट हो गया था। लेकिन अचानक ही 3 महीने बाद 1 जुलाई को पुलिस मुकदमा दर्ज करती है और जो गार्ड जिनके साथ जिन्होंने मारपीट की थी उनके अलावा एक रिटायर्ड नेवी के कमांडर हैं जो AOA में जनरल सेक्रेटरी हैं, उनका भी नाम उसमें डाल देती है। महज मारपीट की धाराएं हैं, लेकिन पुलिस जिस तरह से व्यवहार करती है पूरे मामले में वो थोड़ा सा लापरवाही वाला और शर्मनाक रहा।
गिरीश, पुलिस इसके पीछे वजह क्या बता रही है? चलिए ठीक है, कोई मामला चल रहा था, 3 महीने बीत चुके, आप आए, आपने मामला वापस से कैसे खुला, तमाम ये पहलू हैं जो पुलिस को बताने होंगे। अगर 3 महीने बाद आप फिर से जांच कर रहे हैं, वजह क्या रही, क्योंकि पहले मामला सुलझा लिया गया था, आप ऐसे अचानक से पहुंचते हैं, फिर से गिरफ्तारी करते हैं, गिरफ्तारी के लिए किसी तरह का कोई वारंट है नहीं है, थाने में अगर ले जाके बिठाते हैं तो आप बदतमीजी कैसे कर सकते हैं, उनकी पत्नी के साथ बदतमीजी कैसे कर सकते हैं? जरा पुलिस इस बारे में क्या कह रही है, आपकी अगर बातचीत हुई हो तो।
जो पुलिस के जो स्थानीय SHO हैं उनसे हमारी बात हुई तो उनका कहना था कि एक मामला दर्ज था जिसमें ये नामजद थे, उनकी गिरफ्तारी करने आए हैं। लेकिन कहीं ना कहीं जो उनकी जो बातें हैं, उनकी जो दलीलें हैं वो बिल्कुल लापरवाही भरी नजर आती है, क्योंकि 3 महीने पुराना मामला है।
गिरीश, आपके साथ राहुल बोस भी मौजूद हैं।
उस वक्त
गिरीश, आपके साथ राहुल बोस भी मौजूद है खुद?
जी, राहुल जी भी मेरे साथ मौजूद हैं और ये जब अभी इनसे हम
जी, तो उनसे बात कीजिए जरा, उनकी ही जुबानी हम दर्शकों को सुनाना चाहेंगे कि पुलिस का रवैया क्या रहा, मामला क्या रहा, सब कुछ अगर वो बताएं तो ज्यादा बेहतर होगा।
जी राहुल जी से जी बिल्कुल। राहुल जी, जिस तरह से लड़ाई हुई एक परिवार और गार्ड्स के बीच में, तो 3 महीने बाद किस तरह से मुकदमा दर्ज हुआ, फिर आपका नाम कैसे इस पूरे मामले में आ गया?
देखिए, मैं बताना चाहता हूँ कि जब ये मामला हुआ उस टाइम कोविड का पीक में था, तो पूरा लॉकडाउन था, हम अपने घर से कहीं बाहर नहीं निकल रहे थे। मुझे भी जब ये मामला जो भी हुआ, मुझे उसके बाद ही कुछ पता चला ऐसा हुआ है। जब उन्होंने उस परिवार ने पुलिस को बुलाया, फिर कुछ जो भी गार्ड के साथ जो कुछ भी हुआ उसका कुछ तो हुआ था, मुझे इतना याद है, क्योंकि जो एस्टेट मैनेजर है यही देख रहे थे, हम तो सब घर में थे, वही सारा काम करा रहे थे और सिर्फ सिक्योरिटी गार्ड्स और एस्टेट मैनेजर ही सारा बाहर घूमते थे, हम लोग कोई घर से निकलते भी नहीं थे। तो मुझे तो इसके बारे में कुछ आइडिया भी नहीं था। इसीलिए जब ये अभी ये जो FIR की बात हुई, ये मुझे बिल्कुल भी समझ में नहीं आया। अच्छा, मुझे ये भी नहीं पता था कि मेरा नाम है इस FIR में। 1 जुलाई का FIR है। कुछ गार्डों को ये अरेस्ट करके ले गए जो पुलिस वाले हैं, और उनको अरेस्ट करके ले गए, फिर उनको पूरा दिन लॉकअप में रखा, अगले दिन बेल करके वापस आ गए। तो हमने पूछा भाई क्या हो गया, उन्होंने कहा हमसे कुछ पूछा ही नहीं, हमसे बोला कि आपका नाम क्या है, आपका पता क्या है, उसके बाद हमें लॉकअप में डाल दिया, ना कोई छानबीन हुई ना कुछ, ये गार्डों ने बोला। उसके बाद जब मैंने देखा कि जो इसकी जो टेक्स्ट जो है उसका है, उसमें मेरा कहीं पर नाम ही नहीं है, सिर्फ जो जिन लोगों का नाम होता है उसमें मेरा नाम भी ऐड कर दिया है। हाई कोर्ट में मैंने उनको बोला कि ये तो मुझे बिल्कुल भी समझ में, उसने कहा मैं आपको भेजिए, हम इसको खारिज करने के लिए एप्लीकेशन दर्ज कर देते हैं। ये करीब 6 की बात है। फिर इनके जो IO हैं, इसमें जो IO हैं बलियान साहब, मैंने उनसे भी बात की, उसने कहा कि आप इसको देख लीजिए, इसको करा लीजिए। मैं अब तो भी वो जा रहे थे कहीं, वो थे नहीं, वो शायद लीव पे थे। तो मैंने सोचा ठीक है, अभी जब तक आएंगे तब तक मैं अपना हाई कोर्ट से कुछ कराने की कोशिश कर लूंगा। तो ऐसा कोई मुझे ये नहीं था कि ऐसा कुछ एक्शन होने वाला है मेरे खिलाफ। लेकिन अचानक 9 तारीख को रात को 12:40 के बाद, मतलब 10 हो गया था, 12:40 पे मुझे कहीं से भी कोई इंफॉर्मेशन नहीं आया कि पुलिस आ गई है। गेट से कहीं से सीधा पुलिस आके हमारे घर में नॉक करती है। SHO साहब सेक्टर 49 के, उनके साथ करीब 10-15 लोग, 3 गाड़ियां आई थी, सब यहाँ पे बाहर खड़े। बोलिए चलिए। मैंने बोला किस लिए? बोला आपके खिलाफ FIR है। तो मैंने बोला तो ठीक है FIR, लेकिन कुछ एविडेंस तो होगा। बोला नहीं, एविडेंस हमारे पास है, लेकिन हम आपको नहीं दिखाएंगे, वो हम कोर्ट में दिखाएंगे। अच्छा, तो मैंने बोला कि आप अरेस्ट करने आए हैं, कोई मेमोरेंडम ऑफ अरेस्ट, मेरे पास एक वीडियो था व्हाट्सएप में किसी ने भेजा था कि मेमोरेंडम ऑफ अरेस्ट होना चाहिए अरेस्ट के पहले। मैंने कहा देखिए ये वीडियो में लिखा है, वकील साहब बोल रहे हैं कि मेमोरेंडम, तो आप मुझे कुछ तो दिखाइए कि अरेस्ट मेमोरेंडम या कुछ। बोला ऐसा कुछ नहीं है, मैं सामने खड़ा हूँ, ये मेरी वर्दी, ये सारी चीज़ें वीडियो में रिकॉर्डेड है, मेरी वाइफ ने रिकॉर्ड किया, ऐसा कुछ नहीं है, मैं सामने खड़ा हूँ, आपको चलना पड़ेगा।
मैंने बोला अब ऐसे कैसे? बोला देखिए अगर आप नहीं जाएंगे तो जिस हालत में हैं, मैं बनियान और शॉर्ट्स में था, जिस हालत में हैं उसी हालत में हम आपको उठा के लेके जाएंगे, आप सोच लीजिए, आप कोऑपरेट करिए। तो मैंने बोला आपको क्या? बोला हमें तहकीकात करनी है। बोला तहकीकात करनी है, इन्वेस्टिगेशन करना है। मैंने बोला ठीक है, हम फौजी आदमी हैं, चाहे रात के 12 बजे हम तहकीकात के लिए कोऑपरेट करेंगे। मैंने अपने प्रेसिडेंट को बुलाया, जो हमारे एओ के प्रेसिडेंट है रंजन भूटे जी, वो भी आ गए।
जी गिरीश,
हमने कहा चलो हम इनके साथ चलेंगे।
कहीं ना कहीं ये दिख रहा है कि मामला पुराना है, किसी ने रंजिश की वजह से ऐसा किया है और पुलिस की भूमिका यहां संदिग्ध नजर आ रही है, क्योंकि पुलिस जिस तरीके से रात के वक्त पहुंची है गिरफ्तारी करने, वो सवाल उठाता है।
मैंने कपड़े पहने, इनके साथ कोऑपरेट करने के लिए मैं गया।
11 घंटे तक आखिर क्यों थाने के भीतर रखा गया बिना ये बताए कि आखिरकार उनके पास इस तरह का मामला कब आया, ना कोई इंफॉर्मेशन, और क्यों रखा जा रहा है, क्यों प्रेशराइज किसी शख्स को किया जा रहा है। बहुत बहुत शुक्रिया गिरीश तमाम जानकारी के लिए।